सिर्फ 48 मिनट के अंदर ही पूरा नेपाल तबाह हो गया और नेपाल के अंदर इस तबाही का मंजर देखकर भारत भी हैरान रह गया, क्योंकि ये बात तो आपको भी पता है कि रात नेपाल में एक भयंकर भूकंप आया था और इस भूकंप में अब तक सैकड़ों लोगों की जान जा चुकी है और इस भूकंप ने 7 से 10 सेकंड के अंदर ही नेपाल में भयंकर तबाही मचा दी। लेकिन इस भूकंप के दौरान 48 मिनट के अंदर ऐसा क्या हुआ कि नेपाल के साथ साथ भारत भी हैरान रह गया। अब आपको इसी वीडियो में बताएंगे आखिर 48 मिनट के अंदर क्या हुआ और भारत ने नेपाल के लिए क्या ऐलान किया है। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अब सबसे पहले आप लोग ये आर्टिकल देखिए जिसमें साफ है कि नेपाल के अंदर एक 6.4 मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक ने नेपाल में भयंकर तबाही मचाने के बाद दिल्ली को भी चपेट में ले लिया, जिसके बाद दिल्ली के अंदर भी अर्थक्वेक के भयंकर झटके महसूस किए गए और नेपाल के अंदर आए इस विनाशकारी भूकंप में अब तक 150 से भी ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। अब आप लोग ये आर्टिकल देखिए जिसमें साफ है कि 48 मिनट के अंदर ही नेपाल पूरी तरीके से बर्बाद हो गया है और अब नेपाल के लोगों को 2015 की याद आ गई है, जिसमें नेपाल के अंदर 8000 से भी ज्यादा लोगों की जान चली गई थी। लेकिन इस बार के भूकंप ने भी नेपाल में भयंकर तबाही मचाई है और इस विनाशकारी भूकंप ने 48 मिनट के अंदर ही नेपाल के अंदर सब कुछ तहस नहस कर दिया और सिर्फ 48 मिनट के अंदर ही 4 विनाशकारी भूकंप के झटके महसूस किए गए, क्योंकि पहला झटका 11:47 पर महसूस किया गया जो तकरीबन 6.4 मैग्नीट्यूड का था, जो सबसे ताकतवर था। आपको याद होगा कि तुर्की के अंदर भी 7.8 मैग्नीट्यूड का भूकंप आया था और इस विनाशकारी भूकंप ने तुर्की के अंदर कई हजार लोगों की जान ले ली थी। और नेपाल के अंदर जो भूकंप आया था वो भी किसी विनाशकारी भूकंप से कम नहीं है, क्योंकि तुर्की के अंदर तो कई दिनों तक भूकंप के झटके महसूस किए गए थे, लेकिन नेपाल के अंदर सिर्फ 48 मिनट के अंदर ही सब कुछ तहस नहस हो गया। और नेपाल में ये झटके रात के 11:47 से 12:35 तक महसूस किए गए और सैकड़ों लोग सोते टाइम ही भूकंप से गिरे घरों के मलबे में दबकर खत्म हो गए। और नेपाल में आए इस भूकंप का एपिक सेंटर जाजरकोट में था, जो अयोध्या से लगभग 227 किलोमीटर, जबकि नेपाल की राजधानी काठमांडू से 331 किलोमीटर दूर स्थित है। और नेपाल में आए इस विनाशकारी भूकंप को देखकर भारत भी हैरान है और Indian prime minister Narendra Modi ji ने नेपाल की मदद करने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ा दिए हैं और कहा है कि भारत नेपाल के इस बुरे वक्त में उसके साथ खड़ा है और अब जल्दी भारत ने भी नेपाल को मदद भेजने की पूरी तैयारी कर ली है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।